अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि वहीं सैमसंग गैलक्सी S9 और S9 Plus के उपर Android 10 का Official Global Stable Update Rollout होना शुरू हो चुका है और यहां पर Android 10 के साथ इसमें आपको 1UI 2.0 का इस वीडियो में आपको यही सावाज बताने वाला हूँ कैसा अपडेट है कि इतने साइस का है और क्या-कैन नए फीचस आपको मिलते हैं इस अपडेट के दौरान वैसे तो पहले अनॉंस किया गया था कि जनवरी में यहां पर 31st जनवरी को या 30th जनवरी को ही इन्होंने Android 10 का स्टेबल अपडेट इंडिया में रोल करना शुरू कर दिया है तो हो सकता है अगर आपके पास S9 या फिर S9 प्लस दिवाइस हो तो आपको यह अपडेट मिल चुका हो आप सेटिंग्स में जाकर चेक कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं मिला हो तब भी घबराने कोई बात नहीं है आपको बहुत ज़ली अपडेट मिल जाएगा तो आप मुझे सबसे पहले बताए कि क्या आपको यह अपडेट मिल चुका है अपने डिवाइस में और दूसरी बात आप मुझे यह कमेंट करके बता सकते है कि आपको 1.0 के अंदर कौन से फीचर्स सबसे मस्त लगे वैसे मैं फीचर्स के बारे मैं भी आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूं तो जैसे कि इमने बताया कि इसमें आपको Android 10 का अपडेट मिल गया है इस अपडेट का साइज है तकरीबन 1.7GB का और जो चेंज कि आपको अपडेट से आते हैं मन्तली वह आपको Google Play Store की तरफ से मिल जाया करेंगे तो अब सैमसंग को Android के सिकर्टी अपडेट करने की जरूत नहीं पड़ेगी अब आपको यह अपडेट Google Play Store की तरफ से मिल जाया करेंगे तो यह अच्छी बात है अब यहां पर इसके आपको मेन्यू के अंदर ही स्क्रीन रेकॉर्डिंग का फीचर एड कर दिया गया है तो इस डिवाइस में आपको कोई भी थार्ड पार्टी अप्लिकेशन यूज करने की जूरत नहीं है यहां पर नेटिवली स्क्रीन रेकॉर्डिंग और सबसे अच्छी बात इस स्क्रीन का साउंड चाहिए या फिर सिस्टम एंड माइक दोनों का साउंड चाहिए तो यह बहुत ही लाजवाफ फीचर है इसमें साथ ही आप यहां पर स्क्रीन रेकॉर्डिंग के दौरान फ्रंड कैमरा को भी यूज कर सकते हैं और उसे भी कस्टमाइज कर सकते हैं कि कि कितने ए आप नीचे से उपर की तरफ स्वाइब करेंगे तो आप हो सकते हैं और अगर आपको रियुक्ति पर जाना है तो सिंपली आप करेंगे तो से अब आप होल्ड करेंगे तो आप रिसेंट मेन्यू पर जा सकते हैं तो यह full screen जेस्स भी आपको यहाँ पर settings के अंदर मिल जाते हैं जो कि काफी useful है अब यहाँ पर आपको digital value का feature दे दिया गया है finally इस Android 10 update के बाद तो यहाँ पर आपको digital value के अंदर जाके देख सकते हैं कि दिन भर में आपने अपना कितना time waste किया किन-किन apps के अंदर तो यह सब चीज़ें आप चेक कर सकते हैं graph wise आपको यहाँ पर information दिखाई जाती है और कितनी बार आपने device को unlock किया कितने notifications आए यह सारी information आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर focus mode add किया गया है तो focus mode basically करता क्या है कि अगर आपको कुछ applications है annoying लग रही है notifications आ रही है या फिर आप उन applications को बहुत जादा use करते हैं और आपको काफी time list होता है तो उन apps को focus list में डाल सकते हैं और उसके बाद start कर देंगे तो उन applications को आप use नहीं कर पाएंगे एक तरह से वो grey out हो जाएंगी एक तरह से वो use में नहीं रहेंगी kill हो जाएंगी कुछ time के लिए तो basically उन्हें आप open नहीं कर पाएंगे ना ही वो application कोई notification आपको दिखा पाएंगी तो उसके लिए आप timing set कर सकते हैं इतने time के लिए आपको focus mode पे इसे रखना है अब यहाँ आपको quick toggle menu के अंतर ही dark mode का एक button दे लिया गया है हलाकि settings में भी आपको dark mode का option मिल जाता है वहाँ पे जाके आप schedule भी कर सकते हैं dark mode लेकिन यहाँ पे आपको system-wide dark mode दिया गया है जो की काफी सरे applications के उपर चलता है जो apps, third party applications भी है dark mode को support करती है तो वहाँ पे भी यह apply हो जाता है बाकी आप इसे schedule भी कर सकते हैं अब यहाँ पे edge lighting का जो इसमें feature था उसमें भी कुछ चौकस type के जमा-जम type के मदब edge lighting वाले options भी दिये गये हैं और कुछ और additional customization के option भी आपको इसमें मिल जाएंगे और साथ ही always on display के अंदर भी आपको कुछ नए customization options देखने को मिल जाएंगे अब camera के अंदर गर आप जाते हैं इसके तो यहाँ पे भी आपको UI पूरा revamp दिखेगा मतब काफी जादा ट्वीक किया गया है camera UI को और साथ में यहाँ पे night mode भी add कर दिया गया है मतलब इसके camera में night mode finally अब आ चुका है और साथ ही इसमें जो calendar और calculator apps हैं इसके अंदर भी कुछ UI tweaks किये गये हैं कुछ additional features भी add किये गये हैं अब यहाँ पे Android 10 आने के बाद जोकेशन से लेटेड़ भी कुछ उसे नए privacy features add किये गये हैं जैसे कि आप कोई application open करते हैं और उसे location की permission required होती है तो यहाँ पे अब आप सेट कर सकते हैं कि जब आप उस application को use करना है उसी time आप location access दें उसे अदर वाइस जब background में चल लिए हो तो location का access वो app ना कर पाए तो यह काफी बढ़िया feature है जो कि Android 10 का native feature है और Android 10 जिन devices में आ रहा है यह feature सभी में आ रहा है और साथ ही यहाँ पे आपको user interface के अंदर जो animations मिलते हैं वो भी अप काफी ज़दा unique काफी refreshing हो गए हैं तो overall एक बहतर experience बनाते हैं तो यह 1UI 2.0 का update आया है Samsung Galaxy S9, S9 Plus devices में इंडिया में rollout होना शुरू हो चुका है Android 10 के साथ यहाँ Android Q के साथ यह update rollout होना शुरू हो चुका है Most probably आपके device को यह अब तत मिल चुका होगा अगर नहीं मिला होगा तब भी आपको यह बहुत जल्द मिल जाएगा बाकी आपको इन में से कौन सा feature सबसे best लगा वो आप मुझे comment करके जरूर बता सकते हैं बाके अगर आपको यह अच्छा लगा हो तो यह को like करिए share करिए comment करिए चैनल सब्क्राइब करना बिल्कूल मत भूलिए thanks for watching video, मिलते हैं नेक्ट वीड़े में